कि दोस्तों मैंने काफी सारी वीडियों मैं आपको बचाया था कि 10-15000 में आप कौन सा फोन ले सकते हो आज इस वीडियों को देखते हूं और मैं आपको पताने वालें तो आपको बजिट है 20-35 da तो आपको कौन सब लेना चाहिए मार्केट में नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं टेक्निकल स्पोर्ट पर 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 देखी दोस्तों सबसे सर्विस सेंटर देखना यानि मेरे सर्विस सेंटर में यह वाला फून अगर यह बता रहा है तो लेना चाहिए कि यहां पर सर्विस कैसी मिलेगी यह सब आपको डिजाइड करना है उसके लावा यह मेरी परसनल चॉइस है अगर आपको लगता है मैं सही बोल रहा हूं तो है आईफोन का SE और इस फोन को अब ले सकते है अगर आपका बजट है 24 से 25 जार रुपे और यहां पर कमाल की बात क्या है आपको आईफोन मिल जाता है यानि एक ब्रैंड मिल जाती है काफी अच्छी ब्रैंड है आप जानते हो आईफोन साथ में यहां पर इसकी सर्विस भ है आईफोन का SE इसको आप ले सकते है अगर आपका बजट है 24 से 25 जार रुपे तो दोस्तों इसके लिए जो एक और फोन है वो है सैमसंग का C7 Pro अगर आपका बजट है 24 से 25 जार रुपे तो आप इस फोन को भी ले सकते है और Android में सबसे रोयल ब्रैंड इसको बोला जाता ह यानिकि सबसे महेंगा फोन जिसको होता है वो होता है सैमसंग का Android में जाधा तर तो यहां पे अगर आपको सैमसंग का फोन चाहिए तो यहां पे आपको मिल रहा है 24 से 25 जार में C7 Pro आप इसको भी ले सकते है तो दोस्तों इसके लावा जो एक और फोन है वो है आपका Moto का Z के बीच में तो इसके लावा जो नंबर 3 पर फूर है वह आपका और का 8 प्रो आप इसको भी ले सकते हैं अगर आपका बजट है 26 से 27 जार के बीच में तो यहां पर आपको बैटरी का अच्छी मिल रही है तो काफी अच्छा फोन है यह बी और और काफी अच्छा है 26 से 27 ज 20 यह भी काफी अच्छा फून है और इस ब्रेंज में सबसे अच्छा फून मेरे साफ से यही है 30-31 जार के बीच में तो दोस्तों बात करते है नंबर वन पे कौन सा है तो नंबर वन पे जो मेरे साफ से फून है वह वन प्लस पाइफ जी हां अगर आपका बजट है 33 से 34,000 क बीच में तो यहां पर आपको मिलता है वन प्लस का फाइफ और यह भी एक काफी अच्छा ऑप्शन है अगर आपका बजट है तोटल 35,000 के आसपास तो दोस्तों यह कुछ फोन हो गए है जो 20 से 35 के बीच में आप ले सकते है तॉप 7 जो मेरी है वो मैंने आपको बता दी है इसमें आपका सैमसंग भी आ गया आइफोन भी आ गया मोटो भी आ गया ओनर भी आ रगया वन प्लस भी आ गया तो इनको आप ट्राय करसकते हैं अगर आपका 20 थे 35,000 रुपे रेंज है तो दोस्तों अगर आप लोगों को यह पून पसंद आया है कोई भी एक फून पसंद तो प्लीज इसे लाइक और शेय करना बिल्कुल मत बूलिए अगर आपका कोई कोशन है तो कोड़ वक्स में आप लिख सकते हैं आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ आज के लिए दूसरों इतना ही मिलता हूँ अपसे एक लिए वीडियो में धन्यवाद